पिक आर्ट ओपन करते हैं पिक आर्ट ओपन करके आपको दिखाते हैं कि एक नया थमनेल कैसे बनाते हैं थमनेल बनाने के लिए सबसे पहले जैसे थमनेल हमने बना दिया एक ये फोटो लेते हैं ये ये एक थमनेल है ठीक है थमनेल बनाने के लिए जैसे आप कोई भी फोटो आप क्लिक कर लेंगे कहीं से भी कोई फोटो एक क्लिक कर लेंगे और उसको उस पे कोई भी टेक्स लिख है ठेक है कोई भी टेक्स लिखना है या फिर यहां से आप कोई भी image लेना चाहते हैं यहां detect αυτό अब कोई भी image जैसे यह है यहां पेक हलाँ यहां पोeren और acquired का यह limit सेट हो गई अब यहां पर में एक Facebook WhatsApp और भी अपना यहां हिंदी में text लिखना है ठीक है airdrop का परियोग उपयोग कैसे करें how to use airdrop यह हम एक template बना रहे हैं अपने एक project के लिए तो इस तरह से आप कोई भी text यहां से यहां से आप text ले लेंगे कुछ भी लिख सकते हैं अपना नाम राम, पांडे कुछ भी लिख लेते हैं ठीक है यह नाम लिख लिया और इस type का यह अपना text आगया आप कहीं पर भी चिपका सकते हो, text का color यहां से आप color change कर सकते हो ठीक है, यह दिखें red हो रहा है कोई भी color का हो जाएगा ठीक है और जहां पर भी आप चाहो लगा सकते हो template ठीक है एक template आपने बना लिया template को इस तरह से आप save कर लेंगे यहां पर आपने save कर लिया ठीक है template save होने के बाद अब हम आते हैं अब आते हैं आप download करेंगे apple store से yt studio ठीक है, यहां पर जाके search करेंगे yt studio यह है यह download करेंगे वो मेरे में download है youtube studio जहां से आप open करेंगे ठीक है जब आप open करेंगे तो मेरा जैसे आपका जो भी channel होगा वो आ जाएगा ठीक है जैसे कि मुझे इस अब कोई भी यहां आ गए dashboard and video playlist comment and analysis यहां हम अपने चैनल का analysis देख सकते हैं कितनी discover audience and interacts and play playlist क्या है ठीक analysis करने के बाद comment कौन से new comments आए ठीक है उनको like comment and reply भी कर सकते हैं ठीक उसके बाद आप यहां आ गए dashboard पर dashboard पर हम आप देखेंगे कि यह मैंने अभी recent में एक video upload करी है the India most happening happening place guru gram cyber hub ठीक है इस video पर आएंगे और यहां आपको एक फट एक आपको वो यहां पर इस पर click करेंगे ठीक है यहां पर हमें एक लगाना है एक thumbnail बनाना है thumbnail के लिए यहां पर custom thumbnail पर click करेंगे custom thumbnail पर यहां पर custom thumbnail पर यह क्लिक कर दिया और यह adjust करना हो आप तो एक वर adjust कर लोगे और यह हमने कर दिया और इसमें भी कोई text या कोई editing करनी है ठीक है यहां थोड़ा सा उपर जाएगा यह ठीक है यह हो गया यहां से back आ जाएगे और सबसे most important things सबसे most important things title आप ऐसा रखेंगे जिस पर most of most of reach जब से ज़्यादा reach जिस वीडियो पर आई हो तो वो रखेंगे description में भी आप उच्छा खासा आपना कुछ भी topic के according आप कर सकते हो ठीक है और यहां पर tags tags में आप कर सकते हो cyber hub ठीक है और फिर cyber hub हो गया guru gram ठीक है guru gram यह हो गया गुड़ गाह हो गया गुड़ गाह हो गया गुड़ गाह हो ठीक है और फिर most happening place ठीक है place यह हो गया और जो भी आपके दिमाग में आए cyber cyber city ठीक है cyber hub यह tags बहुत ज्यादा important है tag के वज़ा से ही आपकी वीडियो पर reach आएगी ठीक है best place of good गाहों of गुरु गाहों ठीक है good गाहों हो गया फिर best best place of guru गाहों यह हो गया NCR video यह हो गया अब अब इसको public कर देंगे हम ठीक है ठीक है तीक है तेक क्यू तेक यह